हेलो दोस्तों, Terra Luna के बारे में बात करने वाले हैं। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फैक्ट्स नज़र आ रहे हैं मार्केट के अंदर। कुछ गुड न्यूज़ भी है Terra Luna को लेकर और साथ ही साथ आपकी जो सारी क्वेरीज थी, कुछ क्वेरीज वीडियो में सोल्व करने की कोशिश की जाएगी। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है, लास्ट तक वीडियो में बने रहेगा। फिलहाल अगर प्राइस की बात की जाए तो अभी तीन जीरो के बाद में टू की सीरीज़ में नजर आ रहा है यूएसडी के पेयर में, और आईएनआर के पेयर की अगर बात की जाए तो 0.015 के आसपास इसका प्राइस अभी ट्रेड कर रहा है। सन क्रिप्टो की बात कर लो या कहीं पर भी आप देख लो इंडियन एक्सचेंजेस में, वजीर एक्स पर तो ये डीलिस्ट है अभी, और कॉइनस्विच कुबेर पर भी आज ये डीलिस्ट हो जाएगा लगभग पाँच बजे। तो इन दोनों का देखते हैं क्या होता है। लेकिन जो सपोर्ट सिस्टम की बात है, जैसे कि अगर आप इस ट्वीट को देखोगे, जो पॉलीगन के सीईओ हैं उन्होंने ऑफर किया है Terra Luna को कि अगर वो पॉलीगन के साथ पार्टनरशिप करते हैं और इस, इसी ब्लॉकचेन पर अगर वो आते हैं तो ये उनको सपोर्ट करने वाले हैं। जैसा कि ust की जो प्राइस है, जो कि एक स्टेबल कॉइन था, जिसी की वजह से जो Terra Luna की इतनी हालत ख़राब हुई है, तो इन सब चीज़ों में ये सपोर्ट करने वाले हैं। और एक चीज़ और इंपॉर्टेंट मैं आपको पहले बता देना चाहता हूँ कि कल एक इवेंट होने वाली है Terra Luna के रिगार्डिंग, जिसमें बाइनेंस के जो सीईओ हैं, सीजेड बाइनेंस के, बाइनेंस के और बड़े-बड़े जो एक्सचेंजेस के सीईओ हैं वो सब उसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं। और कहीं ना कहीं ऐसा नज़र आ रहा है कि ये Terra Luna को हेल्प करना चाहते हैं, तो उसके रिगार्डिंग ये इवेंट होने वाला है। उसके रिगार्डिंग में मैं आपको अपडेट दे दूंगा कल के कल ही, तो चैनल के साथ जुड़ जाइए। फिलहाल अगर ust की बात की जाए, जो टेरा ust है, जो Terra Luna फाउंडेशन का ही एक स्टेबल प्रोजेक्ट था, अगर इसकी प्राइस की बात की जाए तो भैया बहुत ज़्यादा डाउन है, 0.01278, यानी कि एक डॉलर से काफ़ी ज़्यादा डाउन है। लेकिन Terra Luna के साथ जब सीजेड बाइनेंस ने भी ऑफर किया सेम चीज़, जैसा कि आप यहाँ पर इस ट्वीट में देख सकते हो, Binance CEO issues statement following Terra Luna UST situation, यानी कि जो Luna और ust दोनों टोकन्स की जो सिचुएशन है उसके रिगार्डिंग ये बात करें और इनको सपोर्ट भी करें। जैसा कि सीजेड बाइनेंस के जो सीईओ हैं भैया, छोटे मोटे आदमी नहीं है, तो इनको इन्होंने बचे कुचे जो इनके रिमेनिंग असेट्स है उनमें से बिटकॉइन इनको सेंड किए थे। और एक रिपोर्ट के मुताबिक ये भी सामने आया कि more than 80,000 bitcoin Luna foundation ने सेल किए थे, इसी वजह से इतना बड़ा क्रेश भी देखने को मिला है मार्केट के अंदर। लेकिन फिलहाल अगर बात की जाए तो इनके पास असेट्स काफ़ी कम बचे हैं। अगर असेट्स के नाम पर अगर इनके पास कुछ बचा है तो ust और Luna टोकन ही बचे हैं, थोड़े बहुत बीएनबी हैं और 313 के आसपास बिटकॉइन है, जैसा कि इस ट्वीट में आपको नजर आ जाएंगे इनकी जो होल्डिंग है। Luna Foundation guard has announced plans to use its remaining assets to compensate UST users. और जिनको भी ये कहाँ पर यूज़ करने वाले हैं, जो ust होल्डर्स थे, यानी कि जिन्होंने, क्योंकि ust एक स्टेबल प्रोजेक्ट है, यहाँ पर कोई भी यूज़र अगर इसको बाय करके रखता है, जैसा कि यूएसडीटी की बात की जाए या फिर यूएसडीसी की बात की जाए या डायो की बात की जाए, तो ये ऐसे प्रोजेक्ट हैं कि इन पर हमेशा हर किसी को विश्वास रहता है कि ये स्टेबल प्रोजेक्ट है। इनका प्राइस 2-5% ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन इतना ज़्यादा डाउन नहीं हो सकता। तो जिन्होंने ust होल्ड करके रखा हुआ था तो वो तो ढंग से बर्बाद हो चुके हैं, तो उनको कंपनसेट, कहने का मतलब मुआवजा, यानी कि उनको थोड़ा बहुत ये राहत प्रदान करने की कोशिश करेंगे इन बचे कुचे रिमेनिंग जो इनके असेट्स हैं। अब ये चीज़ सामने आ रही है क्योंकि Luna का जो माइंडसेट है वो अभी भी ust को स्टेबल करना है, यानी कि इसकी प्राइस को एक डॉलर तक पहुंचाने का है। तो इससे एक चीज़ साफ क्लियर होती है कि Luna का प्राइस अभी थोड़े बहुत दिनों तक डाउन पर ही ट्रेड कर सकता है। यूएसटी का प्राइस जब जब अगर एक बार एक डॉलर के आसपास आ जाता है तो लूना में भैया फिर 30 से 40 गुना का पंप एक ही दिन में दिखाई दे सकता है, क्योंकि सबसे जो इंपॉर्टेंट रोल निभाने वाली चीज़ है वो है यूएसटी। अब एक क्वेश्चन आपका मैं यहीं पर क्लियर कर देता हूँ। काफ़ी लोग जो कि कल वाली वीडियो में भी पूछ रहे थे कि कहाँ से बाय करें, कैसे बाय करें। अगर इंडियन एक्सचेंज की बात की जाए तो आप सन क्रिप्टो से बाय कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं पर आपको मिल पाएगा आईएनआर के पेयर में। अगर बाकी जो एक्सचेंजेस पर आप बाय करना चाहते हो तो भैया सभी एक्सचेंजेस पर लगभग लगभग ये मिल ही रहा है। तो बाइनेंस सबसे सेफ ऑप्शन है, वहाँ पर कर लीजिए। कुकॉइन पर आप कर सकते हो, हुबे ग्लोबल, हॉटबिट, हर जगह मिल रहा है लगभग लगभग। तो जितने भी एक्सचेंजेस हैं अलग अलग, हालांकि मैं आठ दस एक्सचेंजेस यूज़ करता हूँ जिसमें बिटमार्ट, हॉटबिट ये सारे आते हैं, तो उन पर भी ये अवेलेबल है, तो आप वहाँ से भी बाय कर सकते हो। लेकिन एक चीज़ आप अच्छे से ध्यान रखना कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। गुड न्यूज़ आ रही है, कुछ लोग जो बड़ी बड़ी हस्तियाँ इसको सपोर्ट कर रही हैं, लेकिन इसका मतलब बिल्कुल ये भी नहीं है कि लूना भैया एक डॉलर हो जाएगा या पाँच डॉलर हो जाएगा या दस डॉलर हो जाएगा तो आपको भैया बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर देते हैं। ऐसा भी नहीं करना है। आपको बस बीस पच्चीस हज़ार या पचास हज़ार, कहने का मतलब इतने लूना रखने से भी काफ़ी हो जाएगा, और वो अभी आपको पाँच सौ पाँच सौ से हज़ार रुपये के बीच में भी मिल जाएंगे। तो आप इतना ध्यान रखना, क्योंकि इसमें रिस्क अभी भी है, थोड़ा बहुत रिस्क हमेशा है इसमें, क्योंकि एक प्लान जो कि स्टार्टिंग में एक र्यूमर्स आया था जो कि काफ़ी अच्छी फोर्ब्स की वेबसाइट से आया था, जिसमें लूना के जो सीईओ हैं उन्हीं ने एक प्लान बताया था जिसमें वो नया टोकन लाने वाले हैं लूना का और वन बिलियन सप्लाई के साथ में उसका जो प्लान था, लेकिन हालांकि उस पर अभी दोबारा बात नहीं हुई है। तो यही कहा जा रहा है कि अभी लूना की बर्निंग होगी और यही टोकन रहने वाला है आर पार, लेकिन अभी भी इस पर कंफर्म नहीं है। फिलहाल यूएसटी पर यह चीज़ कही जा सकती है कि इसकी एक बिलियन यानी कि इनके खुद के पास टू बिलियन, लगभग टू बिलियन यूएसटी रखा हुआ है लूना फाउंडेशन के पास, उसमें से ये एक बिलियन यूएसटी को बर्न करने वाले हैं और साथ ही साथ जो बचे कुचे रिमेनिंग बिटकॉइन है उनको ये सेल करके मे बी यूएसटी को खरीदें एक डॉलर की प्राइस पर, ताकि इसका प्राइस थोड़ा बहुत ऊपर आ सके। अब जैसा कि पॉलीगन सीईओ ने जो चीज़ ऑफर की है ये इतनी बुरी भी नहीं है, क्योंकि ब्लॉकचेन पर इधर उधर सफल होना इतनी गलत बात नहीं है। जैसा कि Terra Luna की अगर बात की जाए तो वो ऑलरेडी बीएनबी पर भी है, सारे जो क्रॉस चेन ब्लॉकचेन है उन पर वो अवेलेबल है। अगर आप उसको एक्सप्लोरर पर जाकर देखोगे, सोलाना पर भी अवेलेबल है। तो पॉलीगन के साथ ये पार्टनरशिप अगर हो जाती है तो इससे हो सकता है इनको थोड़ा बहुत फंड रेजिंग में बेनिफिट मिल सकता है। तो ये अगर डील एक्सेप्ट होती है तो इससे भी इसको काफ़ी अच्छा खासा बूस्ट मिल सकता है यूएसटी की प्राइस को। इसके अलावा जैसा कि ये बाइनेंस के सीईओ, ये सबसे बड़ी हस्ती है और सबसे बड़ा एक्सचेंज भी है दुनिया का। जैसे ही इसने वापस से रीलिस्ट किया तो लूना को खरीदने के लिए भैया लोग पीछे ही पड़ गए। अब इतना ज़्यादा आप मत खरीद लेना जो स्पेशली इस वीडियो को देख रहा है, क्योंकि इसमें रिस्क अभी भी है। ये चीज़ मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ। अगर इसमें पंप आने लगा तो भैया ये दस बीस रुपये तक तो नॉर्मली जा सकता है इसी सप्लाई के साथ भी, लेकिन इसकी सप्लाई ऑब्वियसली बर्न होने वाली जैसे ही यूएसटी का प्राइस एक डॉलर तक पहुंचेगा, क्योंकि ये चीज़ भी क्लियर हो चुकी है। कुछ ट्वीट्स नज़र आ रहे हैं इसी तरह के सीजेड बाइनेंस की तरफ से भी, लूना की तरफ से भी, और जो उनके सीईओ हैं उनकी तरफ से भी यही खबर आ रही है कि वो यूएसटी को वापस से स्टेबल प्राइस पर लाना चाहते हैं। तो ये उनका सबसे पहला मोटो रहने वाला है। तो लूना की बात करने से अच्छा है हमें यूएसटी की बात करनी चाहिए।
और रही बात अगर इस ट्वीट की जो रिमेनिंग असेट्स हैं, तो भैया ये इतने इनफ हैं कि ये लगभग 50% तक इसकी प्राइस को पंप करवा सकते हैं, यानी कि जो इसका अभी प्राइस है उसको लगभग डबल कर सकते हैं। तो अगर बिटकॉइन सेल होकर ये इसको ust को ये रिकवर करने की कोशिश करेंगे तो दोबारा मार्केट में थोड़ा बहुत हल्का फुल्का क्रेज देखने को मिल सकता है, क्योंकि इतना बड़ा क्वांटिटी भी नहीं है बिटकॉइन का, तो ये चीज़ भी देखने वाली होगी। तो बाकी स्टेबल कॉइन में अगर आप ट्रेड करते हो तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना। अब इस इंटरेस्टिंग जो चीज़ें हैं सीजेड बाइनेंस की तरफ से वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसा कि some interesting updates, full transparency and lead to projects user. As it turns out, most UST pairs were zero fee to begin with. I didn't know that our team had to tell me, so not much UST there. यानी कि इनके पास इतना ज़्यादा ust नहीं है, क्योंकि U S D, USDT के पेयर में ये ज़्यादा इनकी होल्डिंग है। इन्होंने ust के रिगार्डिंग ये बोला है कि इतनी ज़्यादा होल्डिंग हमारे पास नहीं है, लेकिन ust की जो हालत हुई है उससे बाकी के जो स्टेबल कॉइन है उन पर भी कहीं ना कहीं एक धब्बा लगा है, क्योंकि ज़्यादातर जो बैंक है और गवर्नमेंट है वो यही बार बार बोल रहे हैं कि लीगल टेंडर तो दे दिया जाएगा cryptocurrency को, लेकिन स्टेबल कॉइन को रेगुलेट तभी किया जाएगा, ये चीज़ नज़र मद्देनज़र रखते हुए किया जाएगा कि ust की तरह इनकी भी हालत कभी भी हो सकती है। तो ये चीज़ प्रॉब्लमेटिक है, शायद इसी वजह से ये बड़े-बड़ी जो हस्तियाँ हैं लूना को सपोर्ट कर रही हैं। इसके अलावा इन्होंने जो सेकंड लाइन इसके लिए बोली है, Binance received one point five million Luna, और ये जब इन्होंने पीक पर खरीदा था, पीक पर जब ये चला गया था लूना का प्राइस, तो 1.6 बिलियन यूएसडी इसका वर्थ था। और अगर आज की बात की जाए तो भैया इसका जो वर्थ है बिल्कुल जीरो है, वर्थलेस कह सकते हैं उसको, ये इनका कहना है। तो कहने का मतलब ये चीज़ वापस से आएगी या नहीं आएगी अभी इस पर, अ, कंफर्म नहीं किया जा सकता, लेकिन जैसे ust का प्राइस एक डॉलर के आसपास जाता है या फिर थोड़ा बहुत नज़दीक भी जाता है तो लूना में 20 से 30 गुना का प्राइस पंप दिखाई दे सकता है कंटिन्यूसली, क्योंकि लूना में जैसे ही पंप आएगा तो भैया अपने एटीएच की ओर वो बढ़ेगा। मार्केट कैप की मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि एटीएच का मतलब मार-, लूना की प्राइस नहीं है। लूना की प्राइस एटीएच की अगर बात की जाए तो इंडियन रुपये में नौ, नाइन थाउजेंड के आसपास वो जा चुकी है, लेकिन उसकी सप्लाई उस टाइम पे बिलियन में थी, अभी ट्रिलियन में सप्लाई है। तो भैया मार्केट कैप की मैं बात कर रहा हूँ वो वहाँ तक जा सकती है। अगर मार्केट कैप एटीएच के नज़दीक भी जाती है तो इसका प्राइस काफ़ी अच्छा खासा पंप कर सकता है, 30 से 40 गुना का ये रिटर्न अभी भी दे सकता है अगर आपने होल्ड करके अभी भी रखा हुआ है तो। और सबसे बेस्ट ऑप्शन यही है, अगर आपने हल्का फुल्का अमाउंट इसमें डाला हुआ है और अगर आपने बहुत पहले खरीदा था, यानी कि अगर 1 वीक पहले खरीदा था, फिर तो आप ऑलरेडी बर्बाद हो ही चुके हैं, तो थोड़ा बहुत लेकर भी क्या करोगे, आपको होल्ड ही करना चाहिए। हो सकता है इसके बदले में अगर नया टोकन भी आता है तो आपको मिलेगा कहीं ना कहीं, लेकिन जिन्होंने सेल कर दिया है उनका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। अगर उन्होंने लॉस में सेल किया है तो भैया उनको नए टोकन भी नहीं मिलेंगे, या फिर अगर यही टोकन रहेगा तब भी उनका क्या फ़ायदा हुआ, वो ऑलरेडी सेल कर चुके हैं, ठीक है। इसके अलावा जिन्होंने आगे जो बात बोली, सबसे इंटरेस्टिंग जो चीज़ थी वो ये बोली थी, जो ust है उसको अभी ये इतना ज़्यादा कहने का मतलब ओवर करने का कोशिश नहीं कर रहे हैं, ये लूना पर ध्यान दे रहे हैं। लेकिन जो लूना की टीम है वो चाहती है कि ust का प्राइस वापस से एक डॉलर पर जाए, क्योंकि ust एक ऐसा टोकन है जो लूना फाउंडेशन की शान है, ये कह सकते हैं। क्योंकि स्टेबल प्रोजेक्ट किसी भी फाउंडेशन की तरफ से अगर आता है तो भैया उसका एक अलग ही सीन होता है, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, ट्रेडेबल होता है और बाकी के कॉइन्स को भी ट्रेड करने के लिए उसकी हेल्प लगती है। इसी वजह से उसका जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है हमेशा हाई पर रहता है।
और अगर Luna में ust नहीं आता है, सपोज ये बर्बाद हो जाता है, तो भैया Luna भी उतना अच्छा नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसका पर्टिकुलरली यूज केस इतना बड़ा नहीं है जितना उसका यूज केस स्टेबल कॉइन के साथ था। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट बात सीजेड बाइनेंस के सीईओ ने बोली है वो ये बोली है, to lead by example on protecting users, Binance will let this go and ask the Terra project team to compensate the retail user first, Binance last if ever. यानी कि इनका कहना ये जो यूजर थे जिन्होंने Luna को खरीद के रखा हुआ था, बाइनेंस की ये बात करें फिलहाल, तो उनको कंपनसेट यानी कि वापस से उनको थोड़ा बहुत भुगतान करना चाहिए टेरा टीम को। अब वो कैसे करेगी इस चीज़ का आइडिया कुछ नहीं है, लेकिन सीजेड बाइनेंस उनको सपोर्ट भी कर रहे हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको ये जो आर्टिकल दिखाया था। तो हो सकता है ये इनको थोड़ा बहुत लोन दे दे या फिर कुछ ना कुछ तो फंड रेज करवाने की स्कीम बता सकते हैं। और ये इतनी बड़ी हस्ती है भैया, कुछ भी कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता होगा बीएनबी कॉइन के साथ कई बार ऐसा हो चुका है। तो भैया इतनी बड़ी बात नहीं है कि Terra Luna को वापस से रिटर्न नहीं किया जा सकता, लेकिन Luna की प्राइस की अगर बात की जाए तो भैया उसको टाइम लग सकता है वापस से उस रेंज पर आने के लिए। ust का प्राइस अगर एक बार एक डॉलर जाता है तो फिर Luna में काफ़ी बड़ी बड़ी बर्निंग करवा कर ये उसके प्राइस को कुछ डॉलर के आसपास ले जाने की कोशिश कर सकते हैं। तो यही सबसे बड़ा मुद्दा भी है फिलहाल। लेकिन भर भर कर बाय करने की कोशिश कर रहे हैं जो लोग, उनके लिए मैं पहले बता देता हूँ इसमें रिस्क अभी भी है। अगर नया टोकन आता है तो भैया आपको प्रॉब्लम हो सकती है, आपके पैसे और भी डूब सकते हैं। अगर ust का प्राइस सपोज ये वापस से रिटर्न करने की कोशिश करें और यूज़र्स जो हैं जिन्होंने अभी उसको होल्ड बाय किया था बिल्कुल लो लो प्राइस पर, तो वो उसको सेल करेंगे तो हो सकता है इसका प्राइस वापस से डाउन आ जाए, तो Luna बचे कुचे भी ये बेच दें, फिर वो और ज़्यादा डाउन भी जा सकता है। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखना। बाकी थोड़ा बहुत आपको होल्ड करके रखना चाहिए, क्योंकि मुझे भी कहीं ना कहीं लगता है कि जब इतने बड़े बड़े लोग इसको सपोर्ट कर रहे हैं तो भैया इसका फ्यूचर ब्राइट हो सकता है और ये कहीं ना कहीं बड़ा प्रॉफिट देकर जा सकता है। इसके अलावा एक चीज़ ये भी है, खुद जो टेरा ust, जो टेरा फाउंडेशन है, उनका जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, वहाँ पर इन्होंने एक ट्वीट डाला है बाईस घंटे पहले, all updates will be posted on this Twitter account Terra money, any other Twitter accounts promoting to represent Terra are fake. यानी कि काफ़ी जो यूजर्स हैं, काफ़ी जो ट्विटर हैंडल हैं वो टेरा को फेक बता रहे हैं। कुछ लोग बता रहे हैं कि टेरा एक डॉलर जाएगा। तो ये सारी चीज़ों पर आपको ध्यान नहीं देना है, आपको इस ट्विटर हैंडल को फॉलो कर लेना है अगर टेरा से रिलेटेड आपको कोई भी अपडेट चाहिए तो। जैसा कि ये बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, एक बिलियन वाला प्लान, इसके अलावा ये पॉलीगन पर भी जा सकते हैं, सीजेड बाइनेंस इसके साथ इनको हेल्प करने की कोशिश कर रहा है और कल इनकी एक मेगा इवेंट भी है। तो इन सब चीज़ों के ख़त्म होने के बाद में एक दो दिन में हो सकता है हमें यहाँ पर अच्छे अच्छे अपडेट्स देखने को मिले।